तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो एक बोर्ड है यह 5R का बोर्ड है जो कि प्लास्टिक सीट के उपर बनाया जाता है और यह पिक्सल के एक गेट का हिस्सा है जो कि उपर का पोर्शन का हिस्सा है और आगे से यह कुछ इस तरह से दिखता है और इसमें आप देख सकते हैं यहांthat pixel रखा हुआ है वही पिक्सल को हम यहां पर लगाएंगे किस तरह से लगाएंगे क्या एसका प्रोस्स कुछ मैंके आपको इस वीडियो के महत बता दो की बॉड़ में अगर आप पहले कभी बना चुके है और उस बोड में अगर किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है तो किस किस तरह की दिक्कत आती है मुझे जिदी तक पता है वो सभी चीज मैं आज आज आपको प्लियर करने बला हूँ आप सभी का बोल बड़िया जले किसी उम्मीद के साथ मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ और हर एक कुछ step by step मैं आज इस दूजियों में आपको पता हूँ दोस्तों यहाँपर आप जो सीड देख पारे है यह 8 x 4 का है यह जो लंबे का portion है यह 8 x 8 पूट है और यहाँ पर जो चौड़ा का portion है यह 4 psi DOC यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले इसमान बाठाम का फ्रेम है यह लगा दिया है यह ग्योंकि यह पलास्टिक सीड है बहुत ही नरम होता है था नहीं होता है पहले पहले जो समय था उसमें इसमें Till वर्ण यह उड़ के बनाया जाता था तो उसमें क्या होता था उसमें अगर आप बटम नहीं भी लगाते ए फिर भी आपका काम कर सकते हैं पर इसमें क्या होता है इसमें अगर आप बटम लगा लेंगे तो उसमें स्लीब नहीं होगा बहुत समय ऐसा होता है लैम लगाने के बाद आप देखते हैं कि आपका जो बोड का जो हिस्सा है वो कहीं पर ज्यादा हो रहा है कहीं पर कम हो रहा है तो सेटिंग नहीं होगा पाता है तो इ और जो बड़ा portion है उसमें 24 लैम है, मैं यह जो बोर्ड मना रहा हूँ यह 12 v 24 का है तो यहाँ पर जो उपर का portion होगा उसमें 12 होगा और यहाँ पर जो side का portion है जो लंबा portion है उसमें 24 लेंग लेगे तो सबसे पहले आपको करना क्या है आपको 12-12 करके divide कर लेना है यहाँ पर आप देख सकते है एक, दो, तीन, चाप, ना, चे, साथ, आ, ना, देस, तकर आफ, तो यहाँ पर 12 से लेकर हम सुरू कर रहे हैं और य उसमें और उसके बाद आपको अपने down side में लेकर चले आ रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो lamb है यह इसका जो ओयर है यह थोड़ा छोटा पड़ रहा है तो इसमें ज्यादा जगा नहीं है तो इसमें क्या करना पड़ेगा लेंग को cutting करना पड़ेगा और उस तरह से अब नीचे से लेकर उपर तक ले जाना है और इसी तरह से आपका पूरा जो portion है इसी तरह से आपका होगा लस्ट में आपको क्या करना पड़ेगा यह जो portion हमने cutting किया है उस portion को आपको तीनों वैर के मदद से आपको sorting कर लेना है जो आपका मतलब 12 भोल का जो आपका DC जो है वो आपका plus जो है उसको आपको plus में देना है मतलब red wear, red के साथ और जो white wear है तो उसको white को white के साथ देना है और उसके बाद simply आपको करना क्या है जो green wear है जो की data है जिसमें function होता है तो उसको green के साथ green को connect कर दो बस इतना सा काम है तो देख लीजे यहाँ पर इस तरह से आपको उपर से लेकर नीचे की portion तक आना है और फिर से आपको नीचे से लेकर उपर तक जाना है इसी तरह से यही same process रहेगा दोनों side गाई एक side नहीं दोनों side गाई जब आप उस side गो करेंगे तो पहले से जहां से आपने शुरू किया था उस जगा से फिर से आपको portion में आएगा उसमें आपका क्या सुविधा रहेगी तो दोस्तों जब आपका midl portion में रहेगा तब दूनों लेका आपका midl में में cut out होगा अब जब आपका निकलेगा कैणida से-शिति जॉती आपको उपर का हिस्ता है जो आपका हाप री तो इसी skin में आपको उपर की तरफ हम लेकर जा रहे है मेरा जो बाइब यहाँ पर लगा रहा है तो बहुत ही बढ़ी क्याम रहा है मैं देख पार हूं मैं उसको गाइड कर रहा हूंilot दोस्तों यहाँ पर तो यहां पर इस तरह से लगाना है आपको तो तो यहां पर मैं यही सिर्फ बहुत सिर्फ छोटा सा पुर्षान आपको मैं दिखा रहा हूं, तीनों लेंग का लाइन जो है किस तरा से है, वह मैं आपको दिखा रहा हूं तो यहाँ पर फिर से और एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर फिर से आपको कटिंग करना है फिर से आपको उपर से नीचे ले आना है फिर से आपको नीचे ले जाना है इसी तरह से आपको करते रहना है यह देखिए यहां पर चलता रहेगा दोनों साइड में और उसके बाद क्या होता है? पूरा पूर्शन हो चुका है और इसके बाद अगर बारीश होगी तो इस जॉइंट में पानी नहीं जाएगा अगर आप यहां पर ब्लैक टीप करते हैं या पिर किसी भी और चीजसे कोटिज करते हैं तब क्या होगा उसके अंदर पानी चला जाएगा जब भी पानी जाएगा तब आपका इसमें कार्बोन जरूर जमेगा और जब जमेगा तब आपका जो पिक्सल है वह ब्लिंग करेगा या फिर आपका जो पिक्सल है वह एक लाइन से नहीं जलेगा अगर नहीं जलता है तो यही पॉबलम होता है तो इस तरह से आप पॉबलम से किस तरह से बचेंगे वह भी चीज मैं आ झारे पर आप देख सकते हैं हर एक वाइड वायर के साथ एक छोटा सा जो वायर है तो उसका टुकड़ा लगा कर आपको वाइड के साथ उल्हें को क्या ले ना यह बस इतना सा काम है और उसके बाद आपको क्या करना है सोल्डरिंग करना जरूर है ठीक है आपको सोल्डरिंग करना पड़ेगा और सोल्डरिंग करने के बाद आपका जो स्लिपिंग पाइब है उसको लगा के आपको थोड़ा अगर हिट दे देंगे तो वो आपका बहुती अच्छी तरह से बैठ जाएगा और वहाँ पर पानी लगने के कारण भी आपका किसी भी तरह का डिश्टाप नहीं है यह मैं आपको गैरेंटी के साथ कह सकता हूँ अगर आप इस तरह से करते हैं तो आपका जो बोड है उसमें तनिक भी डिश्टाप नहीं आएगा यह मेरा गैरेंटी है दोस्तों इस वीडियो को आराम से फ्लास तक देखिए समझिए और उसके बाद ही आप बोड मनाईए अगर आपका बोड है तो उसमें अगर इस डिश्टाप बोड आ है तो उसको किस तरह से रिपेयर करेंगे वह भी चीजस मैं आपको यहाँ पे बता देता है अगर आपका लेम कोई भी लेम अगर स्वाट हो चुका है अगर आप समझ पा रहे हैं जो ये लेम आपका स्वाट हो चुका है उसे अगर आप चेंज कर रहे हैं तो जिस लेम से अपने पहले उस गोट को बनाया था उसी उसी पिक्सल का लेम आपको चाहिए और उसी लेम को अगर आप दूसरा यह यह एक पिक्क सल का अलग भर्षन था यह एक पिक्सल अलग भर्षन है अगर अगर आप लगा देते हैं तो आपका काम नहीं करेगा उसमें यृट संसर मैं आएगा तो इस लिए इस तरह का पोफ्लम तो जिस तरह से यहां पर कर रहा है यहां पर जो बोड है वो जल रहा है यहां पर पर परसन भी हो रहा है आप देख लीजे बड़िया तरीके से आप देख लीजे मैं जूम करके आपको दिखाने की कोशिस करता हूँ बहुत बड़िया तरीके से आप देख सकते हैं जो तो यहाँ पर जो है वो हर एक हर एक जो जगा है उसमें किस तरह से लाइम किया है वो चीज भी आप बड़िया तरीके से देख लीजे, आप चाहे तो पॉस भी कर सकते हैं, उसके बाद भी आप देख सकते हैं, हर एक वोयर को सोल्डरिंग किया जा चुगा है, और यहां पे दो एक को जो बाकी है, वो भी कर रहे हैं, और उसके बाद इसमें हिट सिंग पाइप को लगा के, उसमें हीड भ आई है, आपका भी बोड कभी दिक्कत में नहीं आएगा, कि हई भी आप काम करने जाओगे, आप फॉल्ड में नहीं पड़ोगे, देख लीजे अच्छी तरह से, मैं आप लोगों के लिए जब भी वीडियो बनाता हूं, पोपर वीडियो बनाता हूं, हर एक कुछ नहीं है, पर जो चीज में आप लोगों को दिखाऊंगा, वो बड़िया दिखाऊंगा, यही मुझे अच्छी लगता है, और यही मैं करता हूं, तो अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे, तो ज़रूर लाइक कीजे, सेर कीजे, सस्क्राइब कीजे, हमारे च इक्सल के बोड़ के उपर किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, जिदना भी दिक्कत आती है, लूज कनेक्शन के लिए आता है, या फिर उसमें पानी लगने के बज़ा से आता है, या फिर आप कहीं पर इस बोड़ को केरिंग कर रहे हैं, किसी जगा से दूसरी जगा लेड़ जा रहे हैं उस जगाब पे क्या होता है रस्ता खराब होने के करण किसी सड़क अगर अच्छा नहीं है तो उसमें जो जरकिन होता है उसके बया से लेम में फॉल्ड आता है बहुत समय ऐसा होता है हम जान बुझ कर जो सही है वो गलत है इसका समझ हमको नहीं आता है फिर भी हम लेरेम को कट कर देते हैं उसमें ज्यादा से ज्यादा बोड खराब होता है एक बार अगर आप इस तरह से बना लेंगे तो कभी भी आपका बोड फॉल में नहीं आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे भाई ने ये बोड जला दिया है और जो फंसन है सो है आप देख लीजे अगर आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजे सेयर कीजे सस्क्राइब कीजे हमारे चैनल के साथ बने रहिए और बेल आइकोन को दबाना मत भूलिए ताक अगर आपको बोड चाहिए भो भी दे सकता हूं अगर आपको पिक्सल जाहिए वो भी दे सकता हूं आपको बना बनाया हुआ ना मैं together झाये वो भी मैं आपको देन वह किसी वी चीज की जरूरत है तो अपने भाई समझे स्याब कर मेरे साथ कांत इपास से आपको अबला मे मिल जाएगा हर एक कुछ मिल जाएगा आप मेरे पास से भी ले सकते हैं अगर आपको contact नमबर की जरूरत है तो आपका description में मेरा नमबर दिया हुआ है मेरा वीडियो में आपका नमबर दिया हुआ है मेरा तो वाँ से आप contact भी कर सकते हैं मेरे साथ और वाटसब भी मेरे साथ आप कर सकते हैं वाफिह वाटसप आप नमबर भी दिया हुआ है ज्यादा से यहादा आप वाटसप करिए गा पर क्योंकि हर जागा पे वीजी रहता हू और में रहता हूं हर समय मुझे नहीं मिलता है तो अगर आप WhatsApp करेंगे तो मैं आपको जरूर रिप्टाइब देदूगा आपको जिजाइन ही है अपका सामने ही और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक भी लेटम अपको डिश्टब देगने के लिए नहीं मिलेा अगर आप इस तरह से बॉर्ट बनाते हैं तो आपका जो बॉॉड ओड है वो जिन्देगी भर चलेगा कोई भी डिश्टब नहीं आएगा आपको कभी भी इस बोर्ड के अंदर हाथ नहीं देना पड़ेगा तो इस तरह से हम बोर्ड मनाते हैं आप देख लीजे अगर आपको अच्छा लगे तो कोई बात नहीं लाइक कीजेगा जरूर और सेयर करना मत जरूर नहीं दोत्र मगला आपको को तो को झाल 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 झाल